भी नमस्कार साओर कुंटिंग चानल में आपका स्वाधित है। आज हम बनाने जा रहे हैं जीडो ओईल बेंगन का भरता बिना तेल की मैंगन का भरता बनाना बहुत ही आसान है। और यह बहुत स्वादिष्ट भी है आएए देखें इसको बनाने की विधी इसको बनाने के लिए आप बैंगन में चारो कॉर्नर पर स्लिट कर लीजे और एक एक करके इन चारो स्लिट्स में हरे मिर्च और गार्लिक को स्टफ कर लीजे यह प्रसेस कम्क्लीटली ओप्शनल है अगर आप चाहें तो इसको अवॉइट भी कर सकते हैं बैंगन जिसको एक प्लांट और आबरजीन भी खा जाता है एक लोग क्यालरी वेजेटेबल है यह वेट लॉस के लिए हार्ट पेशिंट्स के लिए हाइपरटेंसिव पेशिंट्स के लिए और यहां तक की डाबेट अब हम बैंगन को गयास पर भून लेंगे अगर आप चाहें तो इसको बॉइल करके भी कुप कर सकते हैं तिस इस कम्क्लेटली ओप्शनल अब एक पैन लेंगे जब पैन थोड़ा गरम हो जाएगा तो उसमें जीरा अट करेंगे जीरा ख्राकल होने के बाद उसमें अनियन आट करेंगे याद रखिए कि इस पूरे प्रसेस के लिए आपको साउल ओल की जरूरत पड़ेगी यानि की पानी जैसे ही खाना पान पर चिपके आप उसमें थोड़ा पानी स्पिंकल करके उसको कुप करते रहे जब प्यास हम उसमें जिंजर कालिक पेस्ट आड करेंगे अब ट्मीटो आड करके उसको प्रॉपरली कुप कर लेंगे अब हम इसमें मसाले आड कर लेंगे मसाले कम्प्रीटली ओप्शनल है मैंने हींग और रेड चिली आड करा है आप चाहने तो इसको अवाइड कर सकते हैं जब तक मसाले को खू तब तक आप बैंगन के उपर से ब्लाक लेर को खटा ले और उसको माश करने के तयार रखें आज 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 अब हम बैंगन को मैश कर लेंगे अब हम मैश्ट बैंगन को अपने मिक्शर में आड करेंगे अब बैंगन को अपने मिक्शर में प्रॉपरली मिक्स कर लेंगे ताकि फ्लेवर्स अच्छे से इंभाइब हो पाएंगे अब दिखां आपने जीरो और बैंगन का भरता पताना कितना आसान है इसका टेस्ट पिलकुल तेल वाले बैंगन की भरते जैसा ही है आप इसको ज़रूर ट्राइ करें और हमें बताएं आपको यह कैसा लगा थांक्यू करें परें आपको यहीं